Hello friends, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए शीर खुरमे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो Eid हमारी कल है, लेकिन मैं स्पेशली आज आपके लिए शीर खुरमा बना रही हूँ, क्योंकि रमज़ान की Eid के दिन बहुत ज़्यादा काम होता है और बहुत बिज़ी हम रहते हैं। तो किस तरह से हम इजी तरीके से शीर खुरमा बना सकते हैं वो लेकर मैं आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो, तो मैं यहाँ पे दो से तीन कप जितना ही बनाऊँगी आपके लिए ख़ास बताने के हिसाब से। तो कल तो मेरा बनेगा ही शीर खुरमा, लेकिन आज आपके लिए दो से तीन कप का मैं मेज़र बता देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है यहाँ पे पिस्ता, थोड़े से बादाम जो मैंने कट कर लिए हैं, थोड़े से वाटरमेलन सीड, ये ऑप्शनल है, आ, ये थोड़ी सी चारोली, थोड़ी सी यहाँ किशमिश, यहाँ पे काजू के टुकड़े। तो मैंने इस तरह से बड़े टुकड़ों में रखा है, आप यहाँ पे छोटे कट भी कर सकते हो। और यहाँ पे लेंगे हम ग्रेटेड कोकोनट, ये मैंने ग्रेट किया है तो थोड़े बड़े पीस है। इस तरह का आपको पाउडर लेना है तो आप ले सकते हो, इंस्टेंट बनेगा। लेकिन मैंने यहाँ पे ये इस तरह से ग्रेट किया है, तो ये ग्रेट करने से टेस्ट अलग आता है। तो इस तरह से आपको दोनों में से जो यूज़ करना है आप कर सकते हो। तो ये सभी चीज़ें मैंने लिया है। मुझे मुझे यहाँ पे खारक नहीं मिली है, इसके लिए मैं उसका यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो इतनी सारी मैं चीज़ें ले रही हूँ। ड्राई फ्रूट अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो, एक दो चीज़ें नहीं हैं तो भी चला सकते हो या इसमें ऐड कर सकते हो। सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ छोटा पैन। यहाँ पे मैं वन टी एस पी के करीब डाल दूँगी देसी घी, इसे डाल देना है। और सभी चीज़ों को साथ में ही मैं फ्राई करूँगी, बारी बारी नहीं करना है, एक साथ डाल दीजिए। मैंने आपको बताया कि Eid के दिन हम बहुत बिज़ी होते हैं, इसके लिए जो इंस्टेंट बनता है तो ये मैं बता रही हूँ। अगर आपके पास टाइम है तो आप बारी बारी एक बाय एक सभी को फ्राई कर सकते हो। मैंने धीमी आंच पर एक मिनट ही भुना है तो ये अच्छे से हो चुका है, ज़्यादा हमें ब्राउन नहीं करना है। आप इस तरह से कर कर Eid के अगले दिन भी फ्रिज में रख सकते हो और फिर डायरेक्टली Eid के दिन आप सेवई डालकर शीर खुरमा बना सकते हो दूध में। तो इस तरह से भी आप कर सकते हो। हम जब छोटे थे तो मैं मेरी फ्रेंड के यहाँ पर जाती थी, वो लोग क्या करते थे, इस तरह से डब्बा भरकर रख देते थे और सेवई को अलग से ब्राउन करके रख देते थे। तो जब भी कोई गेस्ट आता था तो सिर्फ और सिर्फ मिल्क को गर्म करके ये दोनों चीज़ें ऐड करके हमें सर्व करते थे, तो वो बहुत अच्छा लगता था। तो आप इस तरह से भी करके रख सकते हो। आप स्टोर करके इसे पंद्रह दिन तक इस तरह से करके डब्बे में पैक करके रख दीजिए और कभी भी गेस्ट आए तो सेवई और ये डालकर इन्हें सर्व कीजिए। लेकिन याद रखिए सेवई को इसमें ऐड नहीं करना है, सेवई को अलग से गोल्डन ब्राउन करके अलग से पैक करके रखिए, वो भी एयर टाइट कंटेनर में दोनों चीज़ें अलग-अलग रखिए।
ये देखिए वो हो चुका है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करूँगी मैं। अभी इसी पैन में मैं डाल दूँगी फिर से वन टीस्पून के करीब देसी घी। यहाँ पे दो से तीन कप का मेज़र आपको बता रही हूँ, आप जितना ले रहे हो इस हिसाब से सभी चीज़ें ऐड करें। मैं इतनी सेवई डाल रही हूँ, वन टेबल स्पून के करीब है। मैं ज़्यादा सेवई का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि मेरी फैमिली में कम सेवई खाई जाती है और साथ में ही जब ये ठंडा होता है तो बहुत ही ठीक हो जाता है, इसके लिए मैं कम सेवई डालूँगी। तो देखिए ये भुनी हुई सेवई है। आप अगर कच्ची सेवई लेते हो तो इसे ज़्यादा देर लगती है भुनने में, ये भुनी हुई सेवई है तो इसे कम टाइम लगेगा। ये देखिए थोड़ा सा ही चला लेना है। अब मैं इसे भी बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करूँगी और इसे साइड में कर लूँगी। ये देखिए मैंने दो कप मिल्क लिया है जिसे मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है। यहाँ पे मैं डालूँगी टू टेबल स्पून शुगर। मैंने स्वीटनेस कम डाली है क्योंकि इसमें मैं डालूँगी मिल्क मेड। तो दो कप के पीछे मैं वन टेबल स्पून जितनी डाल देती हूँ मिल्क मेड। मैं यहाँ पे खोया डालने वाली थी लेकिन खोया बहुत जगह पे नहीं मिल रहा है, तो मेरे व्यूवर्स का कहना था कि इसकी जगह पे आप कुछ और बता दीजिए, इसके लिए मैं यहाँ पे मिल्क मेड डाल रही हूँ। अब हम सेवई भी डाल देते हैं। सेवई डालने के बाद यहाँ पे हाफ पार्ट मैं डाल दूँगी ये ड्राई फ्रूट के और हाफ पार्ट मैं ऊपर से डेकोरेट करने के लिए रख दूँगी, तो इसमें डाल देंगे हम और इसे एक बार चला लेंगे। इसमें डाल देंगे इलायची, रिचनेस के लिए डालेंगे वन टेबल स्पून के करीब मलाई। यहाँ पे क्रीम का भी यूज़ हो सकता है लेकिन मैं मलाई का कर रही हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर। तो कॉर्नफ्लोर का मेज़रमेंट क्या रहेगा कि आप हाफ लीटर के हिसाब से इतना डालिए ताकि अच्छा सा ठीक हो। इसकी जगह पे आप कस्टर्ड पाउडर भी डाल सकते हो। तो मुझे अंदाज़ा है कि 250 फिफ्टी एम एल मिल्क है, तो इसमें मैं थोड़ा सा ही डाल रही हूँ और इसका इसमें मिल्क डालकर पतला घोल बना लेती हूँ। ये देखिए मिल्क डालकर मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे मैं डाल दूँगी। ये देखिए ये थोड़ा सा थिक हो चुका है, बहुत ज़्यादा इसमें दिखेगा नहीं कि आपने क्या ऐड किया है, लेकिन ये ठीक अच्छा होगा और बहुत अच्छा लगेगा टेस्ट में। तो देखिए ये हो चुका है। अब यहाँ पे उबाल आ चुका है, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देते हैं। तो चलिए हम सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। ये देखिए ऊपर से मैं गार्निश कर लूँगी जो हमने साइड में रखा था ड्राई फ्रूट, इसे हम गार्निश कर लेंगे। देखिए ये रेडी हो चुका है। मैं आपको इसकी थिकनेस बताती हूँ, ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। तो आप इस रमज़ान के मौके पर इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको इसका टेस्ट और ये रेसिपी किस तरह से लगी है। तो अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें और अपने फ्रेंड में इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। तो चलिए मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ, इजी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।